सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि एक्सेल डेटा को हम अपने टेबल में direct kaise import कर सकते हैं। इसके लिए ना तो हम कोई कोड लिखेंगे, ना ही हम कोई क्वेरी चलाएंगे। कभी-कभी हमें नीड होती है कि हम क्या करते हैं, अपने एक्सेल डेटा को हमें टेबल में एंट्री करानी पड़ती है, बट उस टाइम हमें क्या करना पड़ता है, हमारे पास कोई आइडिया नहीं होता है या फिर हम फाइल को क्या करते हैं, इंपोर्ट करना होता है। लेकिन उस टाइम क्या होता है, कभी-कभी एरर आने लगता है, तो फिर हमें क्या करना पड़ता है, कस्टम कोड लिखना पड़ता है। ठीक, आज के इस वीडियो में बिल्कुल भी ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ले चल के एंट्री करा देंगे SQL में। तो देखिए, एंट्री कराने के लिए हमें क्या, यहाँ पे जितना भी हमारे पास कॉलम है, ठीक है, code, first name, last name, gender, country, age, तो हमारे पास क्या होना, कॉलम होना चाहिए। ठीक है, तो हम यहाँ से क्या करते हैं, कंट्रोल सी इसको कॉपी कर लेते हैं और यहाँ पे हम चलेंगे SQL में और अभी हम प्रैक्टिस, ये हमारा डेटाबेस है और इसमें कुछ टेबल्स है, लेकिन हम क्या करते हैं, नया टेबल क्रिएट कर लेते हैं। ठीक है, न्यू क्वेरी पे चलते हैं और यहाँ पे क्वेरी लिख देते हैं नया टेबल क्रिएट करने की, क्रिएट टेबल, और उसके बाद टेबल का नाम हम दे देते हैं टीबीएल स्टूडेंट्स। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे पैरेंथेसिस ओपन करते हैं और यहाँ पे कंट्रोल वी कर देते हैं और यहाँ पे इसको, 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 ये हमारा कॉलम का नाम हो गया। ठीक है, तो अब कोड, कोड हमारा देख लेते हैं क्या इंटीजर है कि स्ट्रिंग है। देखिए कोड इंटीजर है, first name, last name, gender, country, ये सब क्या है, स्ट्रिंग है और एज इंटीजर है। तो जो हमारा जिस टाइप का कॉलम है उसको हम उस टाइप का बना देते हैं, इंट। उसके बाद फर्स्ट नेम वेरकेयर है, इसको हम दे देते हैं इसकी लेंथ पचास, फिफ्टी। उसके बाद लास्ट नेम, इसका भी हम दे देते हैं वेरकेयर फिफ्टी कॉमा, उसके बाद जेंडर, इसका भी वेरकेयर, इसको हम दे देते हैं फिफ्टीन। उसके बाद कंट्री, तो वेरकेयर, इसको हम दे देते हैं फिफ्टी, और उसके बाद कॉमा, और इसके बाद एज इन। ठीक है, हमने क्या किया, केवल टेबल क्रिएट करने की क्वेरी लिखी, हमने डेटा इंसर्ट करने के लिए इंसर्ट इनटू टीबीएल स्टूडेंट्स नहीं लिखा। ठीक है, इसको हम क्या करते हैं, एग्जीक्यूट करते हैं। तो हम चलते हैं अपने डेटाबेस पे और यहाँ से क्या करेंगे, रिफ्रेश कर देंगे। तो हम देखेंगे कि यहाँ पे एक टेबल टीबीएल स्टूडेंट, टीबीएल स्टूडेंट्स के नाम से क्रिएट हो चुकी है। ठीक है, तो हम इस पे क्या करेंगे, राइट क्लिक, यदि हम सिलेक्ट टॉप हंड्रेड करेंगे तो अभी इस पे कोई भी रिकॉर्ड नहीं है। तो फिर से हम इस पे राइट क्लिक करके और यहाँ पे क्या करेंगे, ईडी टॉप 200 रो। ठीक है, यहाँ पे आएंगे। ठीक है, अब देखिए, अब जो भी डेटा को हमें कॉपी करना है, ठीक है, यानी हमें एंट्री करवानी है टेबल में, तो यहाँ से हम क्या करते हैं, कॉपी कर लेते हैं। अगर कंट्रोल शिफ्ट इंड कर लीजिएगा तो ये क्या करेगा, डायरेक्ट पूरे डेटा को एक ही बार में कॉपी कर लेगा। ठीक है, और यहाँ से हम करते हैं कंट्रोल सी। अब देखिए SQL में चलते हैं अपने टेबल पे, जहाँ पे हमारा टेबल की विंडो है, ठीक है। यहाँ पे हमारा कौन सा एडिटेबल मोड में है, टीबीएल स्टूडेंट्स। हमने क्या किया, एडिटेबल मोड में हमने ओपन किया है, ठीक। अब देखिए हम यहाँ पे आके टॉप लेफ्ट टॉप कॉर्नर में हम इसको क्लिक करते हैं तो ये क्या होगा, पूरा रो सिलेक्टेड हो जाएगा। अगर यहाँ पे नहीं करते हैं, यहाँ भी कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ भी कर देंगे तो पूरी रो सिलेक्टेड हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे राइट क्लिक करके और यहाँ पे कर देंगे पेस्ट। देखिए एंट्री होने लगी और एक ही बार में हमारा क्या हुआ, रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ वार्निंग आ रही है तो हम क्या करेंगे, एग्जीक्यूट SQL कर देंगे और यहाँ पे हमारे पूरे रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुके हैं। यदि हम यहाँ पे क्वेरी चलाएंगे select star from TBL students, तो देखते हैं, देखिए हंड्रेड रिकॉर्ड हमारा इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। यहाँ पे भी कितना है, निन्यानवे रिकॉर्ड है। एक ऊपर, ऊपर वाले फर्स्ट रो में हमारे क्या है, कॉलम का नेम है, तो यहाँ पे भी हमारे पास निन्यानवे रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुका है। तो इस प्रकार से हम क्या कर सकते हैं, बिना कोई कोड लिखे, बिना कोई क्वेरी लिखे, केवल टेबल का हमारे पास स्ट्रक्चर होना चाहिए, तो हम क्या करते हैं, इजीली एक्सेल से डेटा कॉपी करके अपने SQL के किसी भी टेबल में जिसमें भी कॉलम हमारा एग्जिस्ट करता है, मान लीजिए यहाँ पे हम फर्स्ट नेम की जगह अगर हम कंट्री दे देंगे तो भी उसमें डेटा फिल हो जाएगा। बट हमें अगर एक्चुअल में मैपिंग करानी है तो हम क्या करते हैं, पहले टेबल का स्ट्रक्चर बना लेते हैं, उसमें जाके data ko पेस्ट कर देते हैं। अब इस प्रकार से हमारा केवल और केवल हमें data ko insert कराने की यदि नीड है तो हम कोड नहीं लिखेंगे, हमारा टाइम बच जाएगा। कभी-कभी रिक्वायरमेंट आती है, ये टिप्स है हमें पता होनी चाहिए। जब हम जाते हैं कोई काम करने के लिए उस समय हमें काफी टाइम वेस्ट करना पड़ता है, तो ये टिप्स एंड ट्रिक्स हमें कभी-कभी बहुत हेल्प करती हैं। सो फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं कि इसमें कोई भी प्रॉब्लम्स नहीं आएगी। यदि फिर भी कोई प्रॉब्लम्स आती है तो आप कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट ड्रॉप कर सकते हैं, मैं जल्द से जल्द रिप्लाई करने का प्रयास करूंगा।